दोस्तों मुंबई इंडियन्स के नव न्यूक्त कप्तान हार्दिक पांडिया ने सोमवार को प्रेस कॉनफरेंस की पांडिया इससे पहले गुजरात टाइटन्स के कप्तान थे उन्होंने गुजरात की टीम को दो साल तक कप्तानी की गुज़ा टाइटन्स ने उनकी कप्तानी में एक बार किता जिता और एक बार उप विजेता रही बारतिय ओल राउंडर की इसी काम्याबी को देखते हुए मुंबई इंडियन्स ने उन पर आईपियल में दाउन लगाया हार्दिक पांडिया ने एक सवाल के जवाब में कहा कुछ भी बदलने नहीं जा रहा वे रोईत मेरी मदद के लिए हर वक्त मौझूद है जिसा कि आपने कहा कि वे बारत के कप्तान है इससे मुझे मदद मिलेगी क्योंकि इस टीम ने जो भी हासिल किया है वे उनकी कप्तानी में ही हासिल किया है मुझे सिर्फ उनकी विरासत को आगे बढ़ाना है कप्तानी बदलने पर क्या कोई फरक बढ़ेगा इस सवाल पर हार्दिक पांडिया ने कहा मुझे नहीं लगता कि इससे कोई ऐस ऐस तीदी बनेगी या कोई अंतर आएगा ये तो अच्छी बात है कि हम 10 साल साथ साथ खेले हैं मेरा पूरा केरियर उनकी कप्तानी में आगे बढ़ा है मुझे पता है कि उनका हाथ मेरे कंदे पर पूरे सीजन रहने वाला है दोस्तों हार्दिक पांडिया के इस बयान पर आप क्या कहेंगे कमेंट करें और चैनल को सब्सक्राइब करें